Hi guys, welcome to MyOnlineCA। मेरा नाम है देव्यश। सो गाइस, आज हम लोग बात करेंगे कि किस तरीके से आप जो है mutual fund की Income Tax Return जो है ऑनलाइन फाइल कर सकते हैं। तो ये हमारी पूरी एक Income Tax की सीरीज जो है बन रही है और आपने अभी तक पहले की अगर वीडियो नहीं देखी, जैसे Salary Person की मैंने बता चुका हूं, Housewife की अगर मैं बता चुका हूं, तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे तो सबसे पहले उन वीडियोस को जाकर देखिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। तो चलिए गाइस शुरू करते ही बताना चाहूंगा, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपको Income Tax रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो या एक्सपर्टीज सर्विस चाहिए अगर हमारी तरफ से, तो आप बेसिकली हमारी साइट www.myonlineca.in के ऊपर विजिट कर सकते हैं। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो देखिए गाइस, आज मैं बताना चाहूंगा कि अगर आप mutual fund के अंदर आप इन्वेस्ट करते हैं और आपने मान लीजिए रिडीम कर लिया, अगर आपने बेच दी अपने mutual fund और उसके ऊपर आपको जो भी प्रॉफिट हो रहा है तो उसके ऊपर आपको Income Tax कैसे पे करना है और अपनी ITR के अंदर आप mutual fund को कहां पे शो करेंगे। तो देखिए मैं पहले के जो वीडियो में आपको बता चुका हूं कि कैसे क्रिएट अकाउंट जो है करते हैं बेसिकली Income Tax की साइट के ऊपर, तो ये चीजें मैं वापस रिपीट नहीं करने वाला, तो आप जाके वीडियो को आराम से जो पहले वाले जो वीडियोस थे उनको आप देख सकते हैं। तो सिंपली आपको यहाँ पे जैसे मैं बता, बताया था लास्ट वीडियोस के अंदर कि ITR जो 1 होती है और ITR 4 होती है उसका वेब बेस्ड बेसिकली मेथड होता है फाइल करने का, तो आप वेब बेस्ड मेथड जो है यूज कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जो मैं mutual fund की जो बात करने वाला हूं, चाहे वो Share market हो गया या mutual funds वगैरह हो गया, या मतलब आपने अगर स्टॉक्स भी बेचे या mutual funds वगैरह भी बेची है, तो बेसिकली आपको ITR 2 जो है बेसिकली फाइल करनी पड़ती है। अब ITR जो 2 है उसका मेथड वेब बेस्ड मेथड नहीं होता है, आपको ऑफलाइन वो बेसिकली भरनी पड़ती है पूरी की पूरी ITR और उसके बाद में उसको ऑनलाइन अपलोड किया जाता है। तो आइए जानते हैं कि किस तरीके से इसको डाउनलोड किया जाता है और कैसे बेसिकली इसको भरा जाता है। तो सिंपली आपको देखिए Income Tax की साइट के ऊपर जाना है और यहाँ पे डाउनलोड सेक्शन के अंदर जाना है। आप बताना चाहूंगा mutual fund के ऊपर टैक्स कैसे लगता है। तो देखिए गाइस दो तरह के यहाँ पे टैक्स लगते हैं, कैपिटल गेन कहलाता है बेसिकली ये। तो एक होता है आपका Long Term Capital gain, एक होता है आपका Short Term Capital gain. अब आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है क्योंकि आजकल जितने भी मॉडिफाइड प्लेटफॉर्म है जो mutual fund को जो एक तरह से सपोर्ट करते हैं, जैसे आपका कुबेरा हो गया, पेटीएम मनी हो गया, जीरोधा का कॉइन हो गया, ग्रो प्लेटफॉर्म हो गया, राइट। तो ये जितने भी प्लेटफॉर्म्स है उसके ऊपर ऑटोमेटिकली आपको जो है रिपोर्ट मिल जाती है और रिपोर्ट के अंदर आपको बता दिया जाता है कि आपने जो mutual fund बेचे है उससे आपको Long Term गेन हुआ है या Short Term गेन हुआ है। तो सिंपली आप देख सकते हैं मेरी स्क्रीन के सामने जैसे मेरे पास कुबेरा की एक रिपोर्ट है जिसकी मेरे को रिटर्न जो है बेसिकली फाइल करनी है और यहाँ पे आप मेरा सकते हैं मेरा ग्रो पे भी बेसिकली अकाउंट है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रिपोर्ट का एक सेक्शन दिया हुआ है जहां पे मेरे को टैक्स प्रूफ एटीसी ईएलएस स्टेटमेंट, मतलब यहाँ पे मुझे ये बताया जा रहा है कि एटीसी के अंदर आप डायरेक्शन लेना चाहते हैं तो आपने कौन कौन से फंड के इन्वेस्ट कर रखा है, तो उसकी रिपोर्ट यहाँ पे आराम से आप जो है डाउनलोड वगैरह कर सकते हैं। दूसरा होता है आपका टैक्स पी एंड एल अकाउंट, जहां पे आपको बताया जाता है अगर आप मान लीजिए आपने कोई mutual fund एक तरह से रिडीम की है, आपने बेची है mutual fund, तो उसके ऊपर आपको जो भी गेन हुआ है या लॉस हुआ है तो ऑटोमेटिकली आप रिपोर्ट डाउनलोड करेंगे तो आपको रिपोर्ट के अंदर पता चल जाएगा कि मेरा कैपिटल गेन हुआ है, मतलब Short Term Capital gain हुआ है या Long Term Capital gain हुआ है या फिर लॉस हुआ है। तो ऑटोमेटिकली आपको पता चल जाएगा, आपको खुद को कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि जितनी भी मॉडिफाइड प्लेटफॉर्म है वो सारे के सारे रिपोर्ट सेक्शन का एक नाम का एक फीचर आपको देते हैं, प्रोवाइड करते हैं और उसके अंदर आसानी से आप जो है अपनी सारी की सारी जो डिटेल वगैरह देख सकते हैं। सो देखिए आप बात करते हैं कि रिटर्न कैसे आपको फाइल करनी है, तो सबसे पहले आपको डाउनलोड सेक्शन के अंदर जाना होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ITR 2 का यहाँ पे कॉलम दिया हुआ है और यहाँ पे दो तरह की यूटिलिटी दी हुई है, एक है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की और एक है जावा यूटिलिटी। तो आपको मैं रिकमेंड करूंगा हमेशा आपको जावा यूटिलिटी डाउनलोड करनी चाहिए इसको डाउनलोड करने से पहले आपको जावा अपने लैपटॉप के अंदर या अपने पीसी के अंदर इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो सिंपली आप जावा की वेबसाइट पे जाइए, वहां से आप इंस्टॉल कर लीजिए। उसके बाद में इस यूटिलिटी को डाउनलोड कीजिए। डाउनलोड करने के बाद में आपको मैं देखो दिखाना चाहूंगा कि किस तरह की ये यूटिलिटी जो है बेसिकली दिखती है। आ, ये देखिए मैंने ये फाइल डाउनलोड कर ली। इसके अंदर आप जाएंगे तो ITR डॉट पैट करके एक फाइल होगी, एक ये प्रोग्राम फाइल है बेसिकली, इसको आपको ओपन करना है। जैसे आप ओपन करेंगे आपके सामने इस तरह का एक फॉर्मेट खुल जाएगा। तो ये बेसिकली जावा बेस्ड यूटिलिटी होती है जिसके अंदर आपका ITR जो टू फॉर्म होता है वो पूरा का पूरा ओपन हो जाता है। अब यहाँ पे आपको बेसिकली पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन भरनी होती है। इसमें देखिए थोड़ा सा दिक्कत ये है, जो ऑफलाइन ये जो फॉर्म्स होते हैं उसके अंदर आपको हर एक डिटेल डालनी पड़ती है। क्यों? क्योंकि बेसिकली जो वेब बेस्ड यूटिलिटी होती है, जैसे ITR वन हो गया, ITR फोर हो गया, तो उसके अंदर थोड़ी बहुत जो है प्री फिल आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। जैसे आपका नेम हो गया, आपका एड्रेस हो गया, आपकी बैंक डिटेल्स वगैरह, ये सारी चीजें आपको मिल जाती है। लेकिन इसके अंदर आपको जो है सारी की सारी डिटेल यहाँ पे मैनुअली जो है डालनी पड़ती है। तो देखिए पार्ट ए से स्टार्ट करते हैं। तो पार्ट ए जो है बेसिकली यहाँ पे सेम है, सेम आपको अपनी जो भी बेसिक डिटेल्स है, कॉन्टैक्ट नंबर है, जो भी आपका एड्रेस वगैरह है, वो सारी चीजें आपको डालनी पड़ती है। उसके बाद में आप वापस यहाँ पे आपको होम के ऊपर चले जाना है। आप होम के ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे आपको कई सारे शेड्यूल्स मिलेंगे। अब ये शेड्यूल क्या होता है, जैसे शेड्यूल एस हो गया तो ये बेसिकली सैलरी बेस्ड शेड्यूल होता है। अगर मान लीजिए आपकी कैपिटल गेन के साथ में अगर सैलरी की इनकम भी है तो आपको इसमें डालनी पड़ेगी, वरना सिंपली आप यहां से जो है यस नो कर सकते हैं ताकि ये हाइड हो जाए। उसके बाद में शेड्यूल एचपी होता है जो हाउस प्रॉपर्टी से रिलेटेड होता है। उसके बाद में शेड्यूल सीजी होता है जो कि मेन हमारा टॉपिक है आज का, जो कि कैपिटल गेन से रिलेटेड होता है। उसके बाद में कई सारे शेड्यूल दिए हुए हैं। तो आपका जो भी काम का शेड्यूल है आपको सिंपली उसको यहाँ पे यस करना है और बाकी के जितने भी शेड्यूल है आपको सिंपली वहां पे नो करने हैं। तो मेरा यहाँ पे सिर्फ कैपिटल गेन है और थोड़ी बहुत सैलरी की वगैरह की अदर इनकम है। तो यहाँ क्या करूंगा मैं सिंपली जो है अपने सबसे पहले सीजी के अंदर जाऊंगा। जी हाँ, तो पार्ट ए के अंदर मैंने अपनी बेसिक डिटेल डाल दी। अब सीजी के अंदर बात करते हैं कि कैपिटल गेन जो है कैसे इंसर्ट किया जाता है। अब देखिए कैपिटल गेन की कैलकुलेशन जो है सिंपली आपको रिपोर्ट के अंदर मिल जाएगी, आप जिस भी प्लेटफॉर्म से डाउनलोड कर रहे हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, आ, मेरा यहाँ पे 2020-21 का जो है 2899 का कैपिटल गेन है, तो इसकी मैं रिटर्न फाइल नहीं कर रहा हूं। आ, मेरे पास में एक और रिपोर्ट है तो वो मैं डाउनलोड कर लेता हूं सिंपली। यस, मेरे पास एग्जैक्ट रिपोर्ट आ चुकी है। अब आप देख सकते हैं ये मैंने डाउनलोड कर ली है। अब यहाँ पे मुझे एग्जैक्ट पैंतालीस हजार दो सौ चौवन रुपए का यहाँ पे गेन दिखा रहा है। अब इस गेन के ऊपर मेरे को कैसे पता लगेगा कि शॉर्ट टर्म है कि लॉन्ग टर्म है? आप देख सकते हैं इस रिपोर्ट के अंदर साफ साफ यहाँ पे शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन लिखा हुआ है। अब मुझे डालना कैसे, ये फिगर्स कैसे डालने हैं, इसके ऊपर टैक्स कैसे पे करना है, तो देखिए सिंपली आपको क्या करना है, आप नीचे जाएंगे, देखो यहाँ पे हर एक आपको एक एक जो आपने फंड खरीदा हुआ है और जो बेचा हुआ है उसकी एक एक डिटेल दी हुई है। तो आपको फ्रंट जो भी मतलब फंड है उसकी बेसिकली आपको एक्विजिशन कॉस्ट निकालनी पड़ेगी। एक्विजिशन कॉस्ट मतलब ये हो गया आपने जिस टाइम पे इन्वेस्ट किया था, तो आप देख सकते हैं 2018 के अंदर ये मैंने इन्वेस्ट किया था तो दो लाख इकतालीस हजार रुपए का अमाउंट है और उसको मैंने 2020 के अंदर मार्च से पहले बेच दिया था, दो लाख साठ हजार के समथिंग मैंने इसको बेच दिया, मतलब अट्ठारह हजार रुपए का ऑलमोस्ट मुझे गेन हुआ। तो इस तरह से मेरे पास में यहाँ पे कई सारे फंड्स है। तो अब मैं क्या करूंगा, क्या यहाँ पे शेड्यूल सीजी के अंदर जाऊंगा, यहाँ पे आपको नीचे जाना है। तो आप पहले सेक्शन में देख सकते हैं यहाँ पे दिखा हुआ है from the sale of the land और बिल्डिंग। तो अगर मान लीजिए आपने कोई प्रॉपर्टी बेची है और उससे भी आपको कैपिटल गेन हुआ है तो वो डिटेल्स यहाँ पे आपको डालनी पड़ती है, लेकिन आपकी बेसिकली Share market मतलब आपकी Mutual fund की डिटेल है तो आप आपको नीचे जाना पड़ेगा। यहाँ पे आप सेकंड नंबर पे देखेंगे for the sale of the equity share और यूनिट ऑफ द और इक्विटी ओरिएंटेड Mutual fund. जी हाँ, तो इस कॉलम के अंदर बेसिकली आपको full value of the consideration के अंदर आपको वो वैल्यू डालनी है जिसके ऊपर आपने सेल किया है। तो आप, मैंने क्या किया, मैंने जो भी मेरा ये स्टेटमेंट था इसके अंदर मेरी ये जो भी सेल वैल्यू आ रही है उन सबको मैंने ऐड कर लिया। ऐड करने के बाद में मेरी ये सात लाख छत्तीस हजार के समथिंग अमाउंट आ रही है। उसके बाद में यहाँ पे नीचे जो है एक्विजिशन कॉस्ट पूछता है, तो एक्विजिशन कॉस्ट जैसे मैंने बताया आपको कि बेसिकली वो कॉस्ट है जिसके ऊपर आपने परचेज किया है। तो ये जो नीचे अमाउंट दी हुई है दो लाख इकतालीस हजार, इस तरह से जितने भी नीचे फंड्स दिए हुए उन सबको मैंने टोटल लगा लिया। तो टोटल लगाने के बाद में ये छह लाख इक्यानवे हजार आ गया। अब मैं अगर दोनों के डिफरेंस की बात करूं तो दोनों का डिफरेंस ऑलमोस्ट यही आता है पैंतालीस हजार दो सौ चौवन के आसपास, मतलब इतने का मेरे को गेन हुआ है। तो सिंपली आपको वो अमाउंट यहाँ पे डालना पड़ेगा। तो ये अमाउंट डालते बेसिकली जो Short Term Capital Gain होता है उस पर ऊपर एग्जैक्ट फिफ्टीन परसेंट का बेसिकली आपको जो है टैक्स वगैरह पे करना पड़ता है। जी हाँ, तो बेसिकली आपको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, ये सिस्टम जो है ऑटोमेटिकली ये कैलकुलेट कर लेगा, आपको सिर्फ बेसिकली फिगर डालना है। तो फिगर डालने के बाद में अगर आपकी जो भी अदर इनकम हो या कोई भी ऐसी इनकम हो तो वो आप डाल सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने जो है सैलरी में जो है अदर इनकम डाल दी है, कैपिटल गेन में कैपिटल गेन डाल चुका हूं। तो अदर इनकम कैसे डालनी है ये सारी चीज जानने के लिए आप मेरे पहले वाले जो वीडियो देख सकते हैं कि किस कॉलम में कौन सी जो है इनकम जाएगी। अब मैं बात करूंगा समरी की, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने कौन कौन सी इनकम डाल चुका हूं। तो ये देख सकते हैं आप पैंतालीस हजार का तो मेरा कैपिटल गेन हो गया और तीन लाख सोलह हजार के समथिंग मैंने जो है एक अदर सोर्सेज से नेट इनकम दिखा दी है। तो मेरी जो टोटल इनकम है वो दो तीन लाख इकसठ हजार के समथिंग हो चुकी है। लेकिन यहाँ पे मेरे को जो टैक्स पे करना है वो अलग अलग पे करना पड़ेगा। मतलब मेरे जो पैंतालीस हजार का गेन है उसमें मेरे को फिफ्टीन परसेंट टैक्स पे करना है और मेरा जो अलग अदर सोर्सेज जो इनकम है उस पर मेरे को टैक्स स्लैब बेसिस पे मुझे जो है बेसिकली टैक्स जो है पे करना है। तो आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं पार्ट जो बी के अंदर में टीटीआई मतलब जो टोटल कंप्यूटेशन है यहाँ पे आप देख सकते हैं नौ हजार चार सौ अठारह का टैक्स मेरे को यहाँ पे पे करना पड़ रहा है। लेकिन मैं बताना चाहूंगा ये जो टैक्स है जो गवर्नमेंट ने बेसिकली जो लिमिट बना रखी है तो उसके अंदर मेरे को यहाँ पे रिबेट मिल जाती है। तो पूरा का पूरा जो मेरा जो टैक्स है वो माफ हो जाता है, मतलब मुझे एक्चुअल में कोई भी पेमेंट करने की जरूरत नहीं है। तो बेसिकली आप जैसे यहाँ पे डालेंगे ऑटोमेटिकली आपको बता देगा कि अगर टैक्स पेबल आफ्टर रिबेट अगर मान लीजिए कोई टैक्स है तो आपको बेसिकली ऑनलाइन ये जो टैक्स पेमेंट जो है करना पड़ता है। इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बता दूंगा कि ऑनलाइन जो है टैक्स वगैरह का कैसे पेमेंट होता है। तो सारी डिटेल्स बनने के बाद में आपको क्या करना है, सिंपली आपको सबमिट बटन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे अगर कोई भी एरर होगा तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आपको साइड में दिखा देगा स्क्रीन के ऊपर कि कोई भी इसके अंदर एरर है। अगर कोई भी एरर नहीं है तो सिंपली क्या करना है, आपका जो भी लॉगिन आईडी है मतलब आपका पैन कार्ड नंबर हो गया और आपका जो भी पासवर्ड है सिंपली यहाँ पे वो आपको इंसर्ट करना है, आपकी डेट ऑफ बर्थ डालनी है, आपको do you want to digitally sign no करना है और सिंपली सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे आपका ये जो ITR का फॉर्म है ऑटोमेटिकली Income Tax की साइट के ऊपर अपलोड हो जाता है और बेसिकली आपकी जो रिटर्न जो है बेसिकली फाइल हो जाती है। तो गाइस ये तरीका हो गया कि अगर आपने कोई Mutual funds खरीदे हैं और उसको आपने बेचा है, अगर उससे आपको कोई प्रॉफिट हुआ है तो उसके ऊपर जो भी गेन होता है उसके ऊपर आपको Income Tax Return कैसे फाइल करनी है। So guys hope you like this video, please subscribe our channel. आपके कोई भी डाउट्स हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन कीजिएगा guys. Thank you guys, thank you very much.